सर इसका बेसिक तो हमें आता है, आप कोई शॉर्ट Trick बता दीजिए। तो आओ बच्चों देखो मेरे साथ इसकी शॉर्ट Trick. सबसे पहले एक चीज समझना, इसको आपको पी बाई क्यू फॉर्म में करना है। जिसके ऊपर बार हो, जिसके ऊपर बार हो वो नंबर तो लिख लो एज इट इज। अब ध्यान से समझना, अब पॉइंट से पहले जे जो भी आएगा वो उसके, उसके थप्पड़ लग जाएगा, मतलब वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो अभी तो फिलहाल कुछ भी नहीं है, जिससे बार, जिसके ऊपर बार है उसके ऊपर कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी सब्ट्रैक्ट नहीं होगा। और उसके बाद डिनोमिनेटर की बात करूं तो जितने पे बार है उतने पे नाइन, जितने पे बार नहीं है उतने पे जीरो। तो अभी तो फिलहाल कुछ भी नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले क्या करना है आपको, पूरा नंबर एज इट इज उतार लेना है। फिर उसके बाद, उसके बाद जिस पे बार नहीं है उसके लग जाएगा थप्पड़, जिस पे बार है उतना नाइन और जिस पे बार नहीं है उतनी जीरो। इस पे ध्यान से देखो, इस पे 579, जिस पे बार नहीं है उसके थप्पड़ मतलब डिलीट हो गया, वो माइनस हो गया। जिस पे बार है उतने नाइन और जिस पे बार नहीं है वो जीरो। इसको देखो 5176 एज इट इज, जिस पे बार नहीं है उस पे थप्पड़ लग गया मतलब माइनस हो गया। जिस पे बार है उतने नाइन और जितने बार नहीं है उतना जीरो। इसको देखो ध्यान से, 1926, जिस पे बार नहीं है वो पिट जाएगा, डिलीट हो जाएगा मतलब। और फिर जिस पे बार है उतने नाइन नाइन और जितने पे बार नहीं है उतने जीरो जीरो। अगला देखो, इसको देखो, इसको ना आप टुकड़ों में कर सकते हो, जैसे इसको लिख सकते हो five plus zero point three one nine bar. अब इसको ध्यान से समझो तो ये फाइव तो आपको समझ में आ रहा है, वो वहीं पे वही लॉजिक फॉलो होगा। 319 माइनस जिस पे बार नहीं है उसके थप्पड़ लग गया, जिस पे बार है उतने नाइन, जितने बार नहीं है उतने जीरो। इसको ध्यान से देखो, ये भी सेम 15 प्लस zero point four one seven nine, seven nine पे बार, तो आप 15 प्लस फोर वन सेवन नाइन, जिस पे बार नहीं है उसके थप्पड़ मतलब माइनस लग जाएगा, डिलीट हो गया वो। जितने पे बार है उतने नाइन नाइन और जिस पे बार नहीं है उतने जीरो जीरो। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। Thank you.